जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में वन एवं वन्य प्राणी संसाधन को शुरू किया था, जिसमें हमने विभिन्न प्रकार के संरक्षण के माध्यम को और किस प्रकार संरक्षित किया जाए विभिन्न जानवरों को, विभिन्न वन प्राणियों को, उस चीज़ को समझने का प्रयास किया था और तरह-तरह के माध्यमों को समझा था। प्राकृतिक उद्यान क्या होता है, मीन्स नेशनल पार्क क्या होता है, बर्ड सेंचुरी क्या होता है, वो सब वगैरह को समझा था। आज हम हॉटस्पॉट को समझेंगे। हॉटस्पॉट के बाद समुदाय और वन संरक्षण को समझेंगे, उसके बाद आदिवासी को समझेंगे, आदिवासी का किस प्रकार महत्वपूर्ण भूमिका है, उस चीज़ को समझने का प्रयास हम करेंगे। हॉटस्पॉट सबसे पहले समझते हैं, हॉटस्पॉट्स होता क्या है, हॉटस्पॉट कहते किसको है, आखिर हॉटस्पॉट का टर्म इजाद कहाँ से हुआ है। हॉटस्पॉट जो है सर्वप्रथम नॉर्मन मायर्स के द्वारा 1988 में इन सेतु के संरक्षण को प्राथमिकता के आधार पर हॉटस्पॉट को पहचान पर जोर दिया गया। मतलब इन सेतु की प्राथमिकता कहने का मतलब क्या होता है, इन सेतु का अर्थ यह होता है कि किसी भी वन प्राणी को अपने ही निवास स्थान पर स्थान देने को हम इन सेतु कहते हैं। मान लीजिए कोई एक वन प्राणी है, इसका स्थान है घर में रहना, इसी घर में रहना, तो हम इसी के घर को संरक्षित कर दें, इसी को कहते हैं इन सेतु। और नॉर्मन मेयर जो है इसी को प्राथमिकता देते हुए, मीन्स इन सेतु को ही जोर देते हुए हॉटस्पॉट का, हॉटस्पॉट के पहचान पर जोर दिया था और बताया था कि हॉटस्पॉट भी कोई चीज होता है, हॉटस्पॉट कोई संरक्षण देने की एक प्रक्रिया है। ठीक है, तो हॉटस्पॉट के निर्धारण के लिए मुख्य शर्तें क्या-क्या है उस चीज को समझने का हम प्रयास करेंगे कि हॉटस्पॉट हम पहचाने कैसे, कैसे हम मान लीजिए ये मार्कर है तो कैसे हम इस मार्कर को हॉटस्पॉट में डाल सकते हैं, कैसे अगर ये वन जीव है या वन प्राणी है तो हम इसको कैसे डाल सकते हैं हॉटस्पॉट में। तो सबसे पहले इस चीज को समझने का प्रयास करते हैं। इसके लिए कुछ मुख्य शर्तें हैं कि हम हॉटस्पॉट्स में डाल सकते हैं किसको, इस मार्कर को, इस प्राणी को, इस वन प्राणी को, इस क्षेत्र को हम हॉटस्पॉट में डाल सकते हैं। कैसे डाल सकते हैं, तो आइए, देशज प्रजाति की संख्या का निर्धारण। अब देशज प्रजाति की संख्या का निर्धारण कहने का मतलब क्या हुआ, वह प्रजाति जो और कहीं नहीं पाया जाता है। मतलब कि मान लीजिए कि यह कोई प्राणी है, विचित्र टाइप का प्राणी है और यह प्राणी कहीं और नहीं पाया जा रहा है, तो हम इसको किसमें डालेंगे, हॉटस्पॉट में डालेंगे, ताकि हॉटस्पॉट में यह संरक्षण रह सके, संरक्षित रह सके। यह मार्कर का पेन का ढक्कन या कोई कह सकते हैं या वन प्राणी कह सकते हैं। उसी पहला शर्त यह रहा। दूसरा शर्त यह था कि अधिवासों पर अतिक्रमण की सीमा का निर्धारण करना। मान लीजिए कि ये इसका क्षेत्र है, इस पर जो है लगातार तोड़फोड़ हो रहा है, इसी चीज को रोकना या अधिवास के सीमा का निर्धारण करना कि इतना ही दूर तक अतिक्रमण होगा, अन्यथा इसके आगे जाकर रोक टोक नहीं होगा। मीन्स मान लीजिए कि ये क्षेत्र सुरक्षित रहेगा, इस क्षेत्र पर कोई तरह का अतिक्रमण नहीं होगा, इस तरह इस क्षेत्र पर कोई एंट्री नहीं कर सकता है, यही है दूसरा शर्त। मतलब हॉटस्पॉट क्या है, एक तरह का सिंपल में अगर हम बोले तो एक संरक्षित क्षेत्र है जिसमें किसी भी प्राणी को हम आसानी से रख सकते हैं, इसी को हम कहते हैं हॉटस्पॉट।
हॉटस्पॉट के आगे अब हम समझने का प्रयास करेंगे समुदाय और वन संरक्षण किसे कहते हैं, समुदाय से वन संरक्षण का क्या लेना देना है। समुदाय का कहने का मतलब हम समुदाय, जन समुदाय, जनजाति, उस प्रकार का समुदाय को देखते हैं, देखेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि भारत में विभिन्न प्रकार का समुदाय रहता है। भारत में विभिन्न प्रकार समुदाय कहने का मतलब तरह तरह का जनजाति, मोपला जनजाति, तो नागा जनजाति, तरह तरह का जनजाति रहता है। झारखंड में हम देख ले तो कोई अलग अलग जनजाति, मुंडा, गोंड, गोंडवाना लैंड, ये सब अलग अलग प्रकार का जनजाति होता है। अगर हम छत्तीसगढ़ बेल्ट में देखें तो अलग अलग प्रकार का जनजाति। तो कहीं ना कहीं ये जनजाति जो है प्रकृति से इतना प्यार करता है कि वो हमेशा चाहता है कि प्रकृति को हम संरक्षण करके रखें। अगर वह प्रकृति का ह्रास भी करता है तो एक चक्रीय पद्धति में कि अगर इसका अभी हम खाएंगे इसको तो अगले महीना ये फिर से जन्म ले लेगा, इसी प्रकार में वो प्रकृति का ह्रास करता है। तो कहीं ना कहीं तो हम कह सकते हैं कि समुदाय एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है वन के संरक्षण में। क्यों? क्योंकि भारत के कुछ क्षेत्रों में स्थानीय समुदाय सरकारी अधिकारियों के साथ मिलकर वन्य जीवों के आवास स्थलों के संरक्षण में जुटे हैं। मतलब कहने का अर्थ यह हुआ कि भारत में कुछ समुदाय, मान लीजिए हम कोई समुदाय का नाम लेते हैं, जैसे भारत में राष्ट्रवाद से ही अगर कोई जनजाति को उठाते हैं, जैसे मोपला जनजाति, मोपला जनजाति वो आगे चलकर भारत सरकार के साथ योगदान देकर भारत में वन्य जीवों के संरक्षण में योगदान दिया था, ताकि भारत सरकार और मोपला जनजाति दोनों मिलकर भा-, भारत में संरक्षित कर सके किसको, वन प्राणी को, वन संरक्षण को कर सके, वन एवं वन प्राणी को संरक्षण कर सके। जिस प्रकार सरिस्का बाघ रिजर्व को अगर हम देखें, सरिस्का बाघ रिजर्व कहां पर है? राजस्थान में। वहां पर वहां का जनजाति, राजस्थान के जो जनजाति थे वहां पर अवैध खनन होता था और इतना खनन होता था ताकि वन का ह्रास हो रहा था, वन प्राणी का ह्रास हो रहा था। जैसा कि हम जानते हैं कि ह्रास का मतलब क्या होता है, कमी होना। तो खनन के कार्य के द्वारा वहां पर वन एवं वन प्राणी में ह्रास लगातार चलते आ रहा था और उसी को बचाने के लिए वहां के समुदाय, कहाँ के समुदाय, तो राजस्थान के समुदाय उस कारखाने में निरंतर संघर्ष करते रहे, उस कारखाने के प्रति संघर्ष करते रहे। राजस्थान के अलवर जिला के पांच लोगों, जैसे राजस्थान के अलवर जिला में पांच लोग का गांव, मीन्स पांच गांव के लोग, जितने भी गांव थे उसमें से पांच गांव, और वहां के टोटल लोग 1200 हेक्टेयर वन भूमि, जहां कहां पर भैरादेव डाक, वहां पर विहार चोरी घोषित कर दिया गया। विहार चोरी घोषित करने का अर्थ यह हुआ कि यहां पर ना ही कोई अपना अवैध एंट्री कर सकता है, वहां पर जो कानून चलेगा वह मेरा नियम कानून चलेगा, वहां पर दूसरा का नियम कानून नहीं चलेगा।
ठीक, वहां पर आदिवासी, हम जैसा कि हम जानते हैं आदिवासी अपने आप में एक बहुत बड़ा शब्द है। क्यों? क्योंकि अगर हम देखें तो अगर सिर्फ बड़े-बड़े बुद्धिजीवियों का ही योगदान नहीं रहा था हमारे भारत में आज़ादी के लिए, कहीं ना कहीं बहुत से आदिवासी भी जो थे हमारे भारत में अहम भूमिका निभाए थे। किसमें? आज़ादी में। तो ठीक उसी प्रकार आदिवासी सिर्फ आज़ादी में ही नहीं, हमारे वन एवं वन्य प्राणी संसाधन के संरक्षण में भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाए थे। क्यों? क्योंकि आदिवासी अपनी खाना की पूर्ति, आदिवासी अपनी आजीविका की पूर्ति सिर्फ कहाँ से करते थे? तो वो प्रकृति पर निर्भर थे, उसी परिवेश पर निर्भर थे, उसी जंगल पर निर्भर थे। अगर उनको उनको कह सकते हैं कि वो अखेटक थे। अब बोलिएगा अखेटक कहने का अर्थ क्या हुआ? अखेटक का अर्थ मतलब यह होता है कि लोग व्यक्ति घूम घूम के एक जगह से दूसरे जगह खाए, उसे हम कहते हैं अखेटक। अब अखेटक की ही संज्ञा क्यों दी गई उसको? क्यों? क्योंकि मान लीजिए एक जंगल पास रहता था आदिवासी, उसी जंगल के जानवरों को खा जाता था, उसी जंगल जंगल को संरक्षित किया करता था या उसके हास करता था, और वहां के जंगल संपदा को बेहतर तरीके से जानता था, और ताकि वहां से खत्म खत्म करके एक जगह से दूसरे जगह फिर जाता था, वहां पर खत्म करता था, फिर उससे जगह दूसरे जगह जाता था, इसलिए उसको अखेटक की संज्ञा दी गई। पेड़ पौधों एवं वन्य जीवों से भावनात्मक लगाव था किसका? आदिवासी का। क्यों? क्योंकि अपने जिंदगी ही उसी चीज में वह यापन कर रहा है। पेड़ पौधा उसके लिए मानो कि एक परिवार की तरह हो गया था कि वो अपने जीवन यापन का एक अहम भूमिका, एक अहम हिस्सा मानते थे किसको? पेड़ पौधे को। इसलिए वो भावनात्मक लगाव था किससे? आदिवासी से। संरक्षण के लिए अत्यंत सक्रिय हुआ कौन? आदिवासी। अत्यंत सक्रिय मतलब पूरे तरीका से एक्टिव हो गया, हमको बचाना ही है तो बचाना है किसको? वन एवं वन प्राणी संसाधन को, अपने जीव को, अपने जंगल को, ताकि हम यहाँ पर आने वाले पीढ़ी में हम रह सके। अगर अन्यथा अगर जंगल नहीं रहा तो हम लोग नहीं रह सकते, हमारा पेट पालन पोषण कैसे होगा, हमारे बच्चे कैसे खाएंगे, वही चीज आदिवासी सोचते थे। प्रजनन काल में वन जीव को नहीं मारते थे। अगर हम देखें तो आदिवासी का भोजन कहाँ से आता था? किसी भी जानवर को खत्म करके। आदिवासी इतने दयालु हुआ करते थे कि अगर कोई जानवर प्रजनन काल में है, अगर किसी बच्चे को जन्म दे रहा है या तो उसको जो है नहीं मारता था, उसको छोड़ दिया जाता था। यहां तक कि वो खाना जिस क्षेत्र में खाता था, खाने खाने का अर्थ मतलब कि उप-, उपजा कर, फसल के उपजा कर, वो चक्रीय पद्धति में उसको खाता था ताकि खत्म ना हो, ताकि प्रकृति का हास ना हो, लगातार उसके खाने से, लगातार उसके डिग्रेडेशन से। इस प्रकार जनजाति क्षेत्रों के वनों को स्वाभाविक संरक्षण प्राप्त हुआ आदिवासियों के द्वारा। अगर इस तरह का संरक्षण किया जाए तो स्वाभाविक है कि प्रकृति का संरक्षण होगा, स्वाभाविक है वन एवं वन जीवों का संरक्षण होगा। जैसा कि आदिवासी का एग्जाम्पल अगर हम लें तो हिमालय के क्षेत्रों में चिपको आंदोलन के जरिए पेड़ को कटने से बचाया गया था, जो सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा ये शुरू किया गया था। किसके द्वारा? सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा चिपको आंदोलन।
और उसी के द्वारा यह आंदोलन के जरिए यह बताया गया कि पेड़ हमारे लिए कितना आवश्यक है। पेड़ हमें छाया देती है, पेड़ हमें ऑक्सीजन देती है, और यहाँ तक कि अगर कुछ बच जाए तो हमें मेडिसिन भी देती है। मेडिसिन मतलब अर्थ दवा भी देती है। तो हिमालय में चिपको आंदोलन के जरिए हमें आदिवासियों ने यह दिखा दिया, यह हमें बता दिया कि हम भी मनुष्य हैं और हम भी अपने संरक्षण में एक अहम भूमिका निभाएंगे। किसके संरक्षण में? तो वन एवं वन्य प्राणी संसाधन के संरक्षण। इसी तरह के आंदोलन के जरिए, इसी तरह चाहे चिपको आंदोलन हो, चाहे मोपला जन विद्रोह हो, या तरह तरह के आंदोलन के जरिए इन्होंने आदिवासी ने अपना परचम लहराते हुए यह बता दिया कि हम भी संरक्षण कर सकते हैं, हम भी अपने देश में एक अहम भूमिका निभा सकते हैं। कृषक भी संरक्षण के अनुरूप कृषि की जागृति की, मतलब कृषक जो था वो भी तरह तरह की नीतियों को लाकर, तरह तरह के अपना ही नीति अपनाकर, ना कि सरकार के द्वारा थोपा गया नीति, उस अपने नीति अपनाकर जागृति किया। किसका? कृषि का जागृति करता है। टेहरी के किसान, जैसे एक एग्जांपल हम ले लें तो टेहरी के किसान भूमि बचाओ आंदोलन के जरिए कृषि की जागृति किए थे, कृषि को उजागर किए थे, कृषि को एक नया वे प्रदान किए थे, एक नया रास्ता प्रदान किए थे। भारत में संयुक्त वन प्रबंधन, मीन्स संयुक्त वन प्रबंधन कहने का अर्थ हुआ कि एक मैनेजमेंट को लाया गया था, किसके द्वारा? भारत सरकार के द्वारा, ताकि वहां पर क्षरित वनों के प्रबंधन एवं पुनर्निर्माण में स्थानीय समुदाय के महत्व को उजागर किया जाए। उजागर किया जाए का अर्थ यह हुआ कि वहां के जो लोग थे उनके मीन्स वहां के यहाँ के लोग, वहां के समुदाय के लोग में एक भावनाओं को जगाना, ताकि वहां के लोग वन एवं वन्य जीव को संरक्षित करें और ताकि आगे चलकर उन्हें कोई तरह का दिक्कत ना हो। इसी के कार्यक्रम को देखते हुए 1988 में पहली बार उड़ीसा में संयुक्त वन प्रबंधन का पहला प्रस्ताव किया गया कि संयुक्त वन प्रबंधन लागू होना चाहिए, यह बहुत अच्छा चीज है। और 1988 में उड़ीसा में सर्वप्रथम लागू हुआ था। गांव के स्तर संस्थाएं बनाई जाती थी, गांव के स्तर पर संस्थाएं बनाई जाती थी। ग्रामीण और वन विभाग में अधिकारी संयुक्त रूप से कार्य करते थे। मीन्स गांव जो लेवल था, जैसे अभी मान लीजिए अभी अगर आप भी हो सकते हैं किसी न किसी गांव में होंगे, तो उसी गांव के स्तर पर संस्थाएं बनाई जाती थी। संस्थाएं कहने का अर्थ हुआ कि तरह तरह का एक कम्युनिटी बनाया गया, पाँच दस लोग ये यहाँ रहेगा, दस लोग यहाँ रहेगा, तो तरह तरह का एक संस्था बनाया गया जिसमें ग्रामीण और वन विभाग के अधिकारी, ग्रामीण के भी लोग थे और वन अधिकारी के भी लोग थे, वो दोनों मिलके संयुक्त रूप से कार्य करते थे। भारत में जैन एवं बौद्ध धर्म के अनु, अनुयायी जो थे, मीन्स जैन व बौद्ध धर्म के अनुयायी कहने का मतलब क्या हुआ, अनुयायी जो बौद्ध और जैन धर्म को मानते थे वह लोग जो थे अहिंसा प्रेमी हुआ करते थे। अहिंसा मतलब जो हिंसा न करे, जो बलि प्रथा के विरोध में हो, यहाँ तक कि वो किसी भी काट मार खून वगैरह के पीछे नहीं थे। वो एक ही धर्म पर चलते थे, अहिंसा परमो धर्मा, मीन्स अहिंसा में ही धर्म है, हिंसा में कोई धर्म नहीं है। महात्मा बुद्ध चार सौ सतासी ईस्वी में एक चीज कहे थे कि पेड़ एक विशेष विशेष असीमित दयालु और उदारपूर्ण जीवधारी है। पेड़ जो है एक विशेष प्रकार का असीमित, जिसमें दया की भावना असीमित है, और उदारपूर्ण मीन्स एक लिबरल टाइप से सभी को सब कुछ प्रदान करने वाला एक वस्तु की संज्ञा दिया, जो सतत पोषण के लिए कोई मांग नहीं करता, अपनी भरण पोषण के लिए वो पेड़ कोई तरह का मांग नहीं करता है, सिर्फ वो धूप से अपनी पूरी आजीविका को चलाता है। दानीशीलता पूर्वक मीन्स दानीशीलता कहने का मतलब कर्ण की अपनी एक संज्ञा दी गई किसको, पेड़ को, कि वो दानी अपने जीवन के क्रियाओं का भेंट करता है, अपने जीवन के क्रियाओं का भेंट करता है मीन्स दान कर देता है अपना जितना भी जीवन में वो जो चीज लेता है, चाहे वो कार्बन डाइऑक्साइड हो, कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में हमें ऑक्सीजन देता है। यहाँ तक कि जो उसको कुल्हाड़ी चलाता है उसको भी छाया प्रदान करता है और उतना कि उसको भी ऑक्सीजन प्रदान करता है। तो इसी तरह महात्मा बुद्ध ने एक महत्वपूर्ण संज्ञा किसे दी थी, पेड़ को दी थी। तो आशा करते हैं आज का वीडियो लेक्चर आपको समझ में आया होगा। कल के वीडियो लेक्चर या अन्यथा आने वाले वीडियो लेक्चर में हम आगे पढ़ेंगे किस प्रकार इंटरनेशनल लॉ, विभिन्न प्रकार का अंतर्राष्ट्रीय नियम के जरिए किस प्रकार वन्य जीव संरक्षण को बचाया गया। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।